नमस्कार दोस्तों, रेसिपी वर्ल्ड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं नीलम और आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूं चीज़ ऑमलेट की रेसिपी। सब्सक्राइब कीजिए रेसिपी वर्ल्ड चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए मेरे लेटेस्ट अपलोड देखने के लिए। और इसके लिए जो जो मैंने लिया है वो देख लेते हैं एक बार। दो अंडे लिए हैं मैंने, हरा धनिया, टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, टमाटो सॉस और चीज़ स्लाइस हैं। ये सिंपल वाले चीज़ स्लाइस हैं, ये मिक्स हर्ब हैं और ये ब्लैक पेपर का पाउडर, ये चाट मसाला और थोड़ा सा नमक ले लिया है और थोड़ा सा हमें ऑयल या घी चाहिएगा। तो इसमें सबसे पहले अंडों में थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं और थोड़ी सी ब्लैक पेपर का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर डाल लेते हैं थोड़ा सा और इसको अच्छे से फेंट लेते हैं। और दो ब्रेड स्लाइस भी लिए हैं और अच्छी तरह फेंट कर एक पैन गैस पर रख लेते हैं। पैन में घी या ऑयल डाल देते हैं, उसको गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। इतनी देर में हम अपनी चीज़ स्लाइस को खोल लेते हैं। इसकी पॉलीथीन को दोनों साइड के किनारों से काट दीजिए और बीच से इस तरह से उठाकर और बीच से काट दीजिए। पॉलीथीन से इसे निकालिए मत, अभी ऐसे ही रख दीजिए, जब लगाएंगे तभी निकाल लेंगे। अब गरम तेल में अंडा डाल देते हैं और अंडे डालने के बाद दो ब्रेड के स्लाइस इसमें लगा देते हैं। ये देखिए इस तरह से सेट कर दीजिए दो स्लाइस। तवे पर भी आप ये काम कर सकते हैं, गैस को धीमा कर दीजिए। अंडे का घोल जब भी आप तवे पर डालें तो तेज गैस होनी चाहिए, तब उसे डालिए, वरना आमलेट आपका फूलेगा नहीं बिल्कुल भी, बिल्कुल पिचका पिचका रह जाएगा। तो एक ब्रेड पर मैंने ये चीज़ स्लाइस रख ली है, दूसरी ब्रेड पर थोड़ी सी सॉस लगा दी है। देखिए सॉस लगा दी है मैंने अच्छे से इस पर। ये चीज़ का जो ऑमलेट है ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और बहुत अच्छा बनता है ये। अभी कटे हुए प्याज मैंने इसके चीज़ स्लाइस के ऊपर रख दिए हैं। थोड़े से टमाटर और हरी मिर्च मैंने इसके ऊपर रख दिए हैं। आप चाहें तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं बच्चों की वजह से। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है, अच्छी तरह से फैलाकर डाल दीजिए इस पर। थोड़े मिक्स हर्ब डाल देती हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना डालें। और थोड़ा सा चाट मसाला डाल देती हूँ। अब हमें करना क्या है, जो साइड में ये आमलेट निकला हुआ है इसको अच्छे से इससे पलटे से ही मैंने कट कर कर पलट दिया है। ये दूसरी साइड से भी सिक जाएगा और इसको हम इसके अंदर ही रख देंगे। दूसरी वाली ब्रेड पर मैंने इसको सेट कर दिया है, देखिए इस तरह से। अब ये दोनों ब्रेड को अलग अलग कर लीजिए और एक ब्रेड को दूसरे ब्रेड के ऊपर फ्लिप कर दीजिए। तो मैंने ये आमलेट वाली ब्रेड दूसरे ब्रेड पर फ्लिप कर दी है और इसको अच्छे तरह तब तक सेकना है जब तक कि चीज़ पिघल ना जाए। धीमी आंच पर ही आप एक करिए।
और देखिए, ये सिक चुका है, अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और इस तरह से पलटे से ही मैंने इसको काटा है। चाकू से काटें, बिल्कुल इसको काटने की कोशिश ना करें, वरना ये सारा इसका जो अंदर फिलिंग भरी है वो सब निकल जाएगी। तो इस तरह पलटे से ही इसको कट कर लीजिए। थोड़ी सी प्लेट में सॉस लगाइए और सर्व कर दीजिए। ये बहुत अच्छी लगती है ब्रेकफास्ट के लिए, बहुत बेस्ट रेसिपी है ये। आप इसको ज़रूर घर में ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए। आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। Thank you.